नमस्कार आप देख रहे हैं कबड़ी अड़ा और इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे तेलगू टाइटन्स पीकेल 11 के आक्षन के लिए तैयारी कर सकती है प्रो कबड़ी लीग सीजन 10 के दोरान टीम में पवन सहरावत जैसे खिलाडी होने के बावजूद तेलगू टाइटन्स का प्रदर्शन काफी निराशा जनक रहा था लेकिन अब आगामी प्रो कबड़ी लीग सीजन 11 में वे अच्छा प्रदर्शन करने और पहली बार खिताब जीतने की कोशिश करेंगे ऐसा करने के लिए तेलगू टाइटन्स को पीकेल 11 में एक मजबूर टीम बनानी होगी और इस योजना को सफलता पूर्वक पूरा करने के लिए उन्हें पीकेल 11 के आउक्षन में नए और प्रतिभाशाली खिलाडियों को खरीदना होगा तेलकू टाइटन्स के मालेक अपने कप्तान पवन सरावत को रिटेन रखना चाहेंगे पीकेल 10 में पवन सरावत का प्रदर्शन काफी सरानिय था उन्होंने 202 रेट पॉइंट हासिल किये थे हलाकि हाई फ्लायर कोट टीम में रखने के लिए तेलकू टाइटन्स को 2 करोड 60,50,000 रुपए की भारी रकम चुकानी होगी आपको बता दें कि पीकेल में टीम बनाने के लिए प्रतिक फ्रेंचाइज को 5 करोड रुपए का पर समाउंट दिया जाता है साथ ही एक पीकेल टीम में कम से कम 18 और अधिक तम 25 खिलाडी होने ही चाहिए अगर तेलकू टाइटन्स पवन को रीटेन रखने का फैसला करती है तो उनके पास टीम बनाने के लिए लगबग 2 करोड रुपए ही होंगे और अगर वे पवन को रिलीस करते हैं तो उनके पास पर्स अमाउंट के पूरे पैसे तो होंगे लेकिन शुरुआत से नई टीम बनाना एक कठिन चुनाती होगी हलाकि टाइटन्स के पास अन्ने खिलाडियों को भी रीटेन करने का विकल्प है लेकिन पिछले सीजन के आकड़ों को देखते हुए ऐसा लगता नहीं है कि टीम जादतर खिलाडियों को रीटेन रखना चाहेगी हलाकि टाइटन्स अपने रेडर प्रफुल जवारे और रॉबिन चौधरी को रीटेन रखने पर विचार कर सकते हैं टाइटन्स ने प्रफुल को नियू यंग प्लेयर के रूप में खरीदा था और रॉबिन को 9 लाक रुपे में इसके अलावा तेलगु टाइटन्स पीकेल 11 के आकड़ों के पीछे जा सकते हैं उनमें से कुछ नाम हैं मनिंदर सिंग, परदीप नर्वाल, सिधार देशाई, चंदरन रंजीत, वी अजीत कुमार, विशाल भारदवाज, रंड सिंग, सुर्जीत सिंग, विकास कंडोला और फजल अर्तर चली ध्यान देने वाली बात ये है कि ये सभी खिलाडी केवल तभी पीकेल 11 के आकड़ों के लिए उपलब्ध होंगे जब उन्हें उनकी करेंट टीम द्वारा रिलीस किया जाएगा आपको बता दें कि पीकेल 11 का आकड़ों 15 और 16 अगस्त को होगा ऐसे में तेलगू टाइटन समेथ हर फ्रेंचाइज एक मजबूर टीम बनाने की कोशिश करेगी